इस वक्त की सबसे बड़ी खबर उत्तराखंड के उत्तरकासी जिले से सामने आ रही है जहां गंगोत्री हाइवे पर अचानक चट्टान तूट जाने से हडकम्प मचा हुआ है बताया गया है कि यह हाथसा उत्तरकासी गंगोत्री हाइवे के पास दवरानी में घटित हुआ है तूटी चटान के मलबे के नीचे कई लोगों के दवे होने की जानकारी सामने आ रही है जबकि दो वहन छतिगरेस्त हो गए है और एक व्यक्ति की मौके पर ही मौत हो गई है साथ ये आठ लोग घायल हो गए है आपको बता दिन की घायलों को 108 एंबुलेंस से हरसिल चिकिस साले को भेज दिया गया है सभी लोग दहरादून के बताय जा रहे हैं फिलाल घटना इस्तल के दोनों तरफ का ट्रैफिक रोग दिया गया है घटना की सूचना मिलने पर पुलिस परसासन एयों SDRF की टीमें घटना इस्तल पर पहुँच चुकी हैं और राहत एयों बचावकारे सुरू कर दिया गया है बताते चलें कि हाथ से वाली जगह पर इन दिनों सीमा सडक संगठन द्वारा सडक की बाहरी तरफ के पूस्ता का निर्मान किया जा रहा है इस जगह पर उपरी पहड़ी से अभी भी पथर गिरने का करम जारी है इसके साथ ही यहाँ भी कहा जा रहा है कि उपर जंगल में आग लगने से भी लगातार अब पत्थर और चटान गिर रहे हैं उत्तरकाजी के जिलाधिकारी डॉक्टर महरबान सिंग बिष्ट ने रहतेयों बचाव तीमों को जल्द से जल्द रैस्क्यू आपरेशन करने के निर्देश दिये हैं बने रहे हैं पहाड से मैदान की हर खबर के लिए देभूमी दर्शन के साथ